Good morning all of you. RBS degree college Meja Khas के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B.Sc Ag 3rd semester के अंतर्गत जो आपका सब्जेक्ट है environmental study and disaster management के अंतर्गत जो हम टॉपिक लेकर आए हुए हैं छात्रों जो है वह है biodiversity and its conservation, introduction, definition, genetics और स्पीसीज। इसका शाब्दिक अर्थ यह होता है छात्रों जो है कि जैव विविधता और उसका संरक्षण, परिचय, परिभाषा, आनुवांशिकी और प्रजातियां क्या हैं और ये हमारे जैव विविधता में क्या महत्व रखते हैं जो है आज हम लोग छात्रों इसी टॉपिक पर जो है अध्ययन करने चल रहे हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है कि जैव विविधता जो है एक ऐसा जो है पृथ्वी का परितंत्र है छात्रों जो है, जो उस धरती पर, उस पृथ्वी पर जो असंख्य जीवधारी कई हजार प्रजातियां जो अपना निवास करते हैं और अपने को जो है सुरक्षित रखने के लिए एक पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत जो है अपने पूरे जैव विविधता को जो है वो उस पृथ्वी पर लाकर अपने जीवन चक्र को जो है अच्छे तरीके से जो है आगे बढ़ाते हैं और पृथ्वी उनका जो है संरक्षण करती है जो है। ठीक है, हम लोग इस टॉपिक पर अध्ययन करने चल रहे हैं छात्रों। आइए स्क्रीन पर चलते हैं। इसका फर्स्ट पार्ट जो है हम अध्ययन कराने चल रहे हैं छात्रों जो है, इसका सेकंड पार्ट हम अगली क्लास में जो है हम आपको बतलाएंगे। ठीक है, आइए पहले फर्स्ट पार्ट में जो है हम लोग अध्ययन करते हैं। जैव विविधता और संरक्षण जो है, ठीक है, जैव विविधता के विषय को कवर करना या कवर करते हैं, जिसका उद्देश्य न केवल यह बताना है कि यह क्या है, बल्कि यह भी बताना है कि इसे और इसके आसपास के भूगोल को कैसे और क्यों संरक्षित किया जाना चाहिए। ये जो पद्धति है, ये जो, अ, एक जो है परियोजना टाइप का जो भी सिस्टम है, इसे हम जैव विविधता के अंतर्गत ही छात्र जो है रखते हैं और जो कि उनका संरक्षण ही जैव विविधता के अंदर ही लाकर इसे पृथ्वी के अंदर जो है इसे संरक्षित किया जाता है, सुरक्षित किया जाता है।
तो पृथ्वी लाखों प्रजातियों का घर होता है, जिनमें मनुष्य जो है सबसे छोटा हिस्सा है छात्रों जो है। फिर असंख्य जानवर, कीड़े, पौधे और पेड़ भूमि और जल और सह अस्तित्व में रहते हैं और इसकी सुरक्षा और सुरक्षा पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि जो भी इस पृथ्वी पर जीवधारी हैं छात्रों जो है या मनुष्य हैं, वो भी जो है आपके पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत ही शामिल होते हैं, क्योंकि वो पारिस्थितिकी तंत्र में ही जो है अपनी सारी प्रक्रिया को जो है निर्वाह करते हैं और अपना विकास करते हैं जो है। ठीक है, फिर उसके बाद पृथ्वी की सभी प्रजातियां खाद्य श्रृंखला पारिस्थितिकी तंत्र के बीच संतुलन बनाए रखने का महत्वपूर्ण जो है कार्य करता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा खाद्य श्रृंखला है और पारिस्थितिकी तंत्र है, यहाँ पे पृथ्वी हमारा जो है अपना मूल योगदान देता है उसको संतुलन बनाने में जो है। ठीक है, फिर उसके बाद आता है कि जैव विविधता क्या है, उसे हम आपको बतला रहे हैं कि जैव विविधता शब्द का अर्थ पृथ्वी पर रहने वाले जीवों की विविधता से है, <coughs> जिनमें वे सभी प्रजातियां शामिल हैं जो सांस लेती हैं और अपना जीवन को रखती हैं, क्योंकि इस पृथ्वी पर कुछ ऐसे भी जीवधारी होते हैं जो आज के समय में विलुप्त होती जा रही हैं, उनकी प्रजातियां समाप्त होती चली जा रही हैं। उसका भी कई कारण है छात्रों जो है, जो हमारे प्राकृतिक संतुलन में जो है परिवर्तन आ रहा है, मौसम में परिवर्तन आ रहा है, ये सारी जो समस्याएं हैं आपके उन प्रजातियों के विलुप्त होने का मुख्य कारण है। ठीक है, फिर उसके बाद मनुष्य भी एक छोटा सा प्रतिशत है जिनमें जानवर, कीड़े, पौधे और पेड़ और बैक्टीरिया और सूक्ष्म जीव भी जो है शामिल होते हैं, जो आपके इस पारिस्थितिकी तंत्र में अपना परिसंचरण करते हैं, अपना विकास करते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद <coughs> आपका भूगोल होता है, ज्योग्राफी जिसे आप कहते हैं जो है, जो हमारे पृथ्वी का मूल एक रिसर्च का सेंटर इसे आप कहेंगे छात्रों जो है, भूगोल के द्वारा कई पुरानी जो है अस्तित्व को या पुरातत्व को जो है इस भूगोल के ज्योग्राफी के माध्यम से जो है उसे रिसर्च किया जाता है और फिर उसके रिकॉर्ड को जो है डेटा के रूप में संग्रह करके जो है उसे हम और आप लोगों के पास जो है प्रदर्शित किया जाता है कि पुराने जो है समय में हमारा भूगोल इस तरीके का था। ठीक है, तो इसका हम आपको परिभाषा बता रहे हैं कि भूगोल में क्या चीज़ें जो है रिसर्च की जाती हैं, क्या चीज़ें खोजी जाती हैं, उसे हम आपको बता रहे हैं छात्रों कि भूगोल शब्द ग्रीक शब्दों जियो, जिसका व्यापक अर्थ पृथ्वी है, और ग्रोफिंग जो है जिसे हम लिखना भी कहा जाता है। स्थानों और लोगों और उनके परिवेश के बीच संबंधों के अध्ययन को स्थलाकृत के रूप में जाना जाता है। भूगोल विनता पृथ्वी की सतह के भौतिक गुणों के साथ साथ मौजूद मानवीय सामाजिक व्यवस्थाओं को भी जो है रुचि रखते हैं, जो आपके भूगोल के अंतर्गत जो है छात्रों आता है। अगर आप इसका जो है शाब्दिक अर्थ अगर आप जो है जानना चाहेंगे तो सीधे-सीधे आप इसे साधारण भाषा में कह सकते हैं कि पुरातत्व जो है आ, क्या कहते हैं पद्धतियों को नए रिसर्च में या रिसर्च में लाने की प्रक्रिया को या खोजने की प्रक्रिया को जो है हम आप जो है उसे भूगोल कह सकते हैं, जो पृथ्वी के जो है पारिस्थितिकी तंत्र को जो है खोजने का मुख्य जो है विषय होता है आपका भूगोल छात्रों जो है। ठीक है, फिर उसके बाद जैव विविधता की रक्षा की आवश्यकता जो है, जैव विविधता का महत्व कोई रहस्य नहीं है। इतिहास से यह उजागर किया जाता है कि सफ़ेद गैंडे, जो वाइट कलर के गैंडे होते थे, जिनके मुंह पर छोटी सी जो है सींग जो है निकला हुआ रहता था, वो ज़्यादातर दलदली क्षेत्रों में पाए जाते थे, तराई क्षेत्रों में जो है। तो जो सफ़ेद गैंडे जैसे असाधारण जानवर विलुप्त हो गए हैं, जो आप भी आप अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, जो जैव विविधता के परिस्थिति के अनुकूल अगर वो नहीं है तो उनकी प्रजातियां धीरे-धीरे हमारे जंगलों से विलुप्त होती जा रही हैं। और अगर हम लापरवाही से काम करते रहे और ऐसी प्रजातियों का हम शोषण करते रहे तो वो धीरे-धीरे विलुप्त होती जाएंगी जो है। वो आप भी समझ रहे हैं छात्रों जो है कि आज का अगर हम उदाहरण आपको बताएं कि अगर गांव में अगर कोई जानवर मरता है जो है तो उसे कहीं दूसरी स्थल पर अगर लाकर उसे जो है रखा जाए डिकम्पोज के लिए जो है, तो वहाँ पे आपको जो है पक्षियाँ या गिद्ध आपको नज़र नहीं आएंगी। मगर पुराने समय में, पूर्व समय में जो है गिद्ध और कौवे और कुत्ते वहाँ पे अवेलेबल रहते थे, जो उसे खाकर डिस्ट्रॉय करते थे, जो है समाप्त करते थे। मगर आज के समय में जो है आपको ये प्रजातियाँ यहाँ पर नहीं दिखेंगी, क्योंकि मौसम के परिवर्तन के साथ और जानवरों के अंदर विषाक्त चीज़ों को फैलने के कारण जो है इनकी प्रजातियां धीरे-धीरे नष्ट होती चली गईं। ठीक है, तो ये उदाहरण है छात्रों जो है, जो आज के परिवेश में कई ऐसी प्रजातियां हैं जो जानवरों और कीड़े और मकोड़ों और सूक्ष्म जीवों के जो है जो धीरे-धीरे खत्म होते जा रहे हैं, जो आपके पारिस्थितिकी तंत्र में परिवर्तन असंतुलन के कारण ये स्थितियां उत्पन्न हो रही हैं। फिर उसके बाद जैव विविधता न केवल मनुष्यों को मिलने वाले लाभों के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि अन्य सभी जीवन के लिए भी ये मूल के रूप में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। फिर उसके बाद यह लोगों के भोजन, ईंधन, आश्रय और दवा जैसी बुनियादी जरूरतें प्रदान करता है। इसके अलावा आवास, ग्रामीण क्षेत्रों में निषेचन, बीज प्रसार, पर्यावरण मार्गदर्शन, जल स्वच्छता, पूरक चक्रण और कीट नियंत्रण जैसी महत्वपूर्ण सेवाएं जो है प्रदान करता रहता है, जो आपके पारिस्थितिकी तंत्र और पृथ्वी के जो है अंदर ये सारी चीज़ें संभव हो सकती हैं छात्रों। फिर आता है संरक्षण की आवश्यकता जो है, मतलब कहने का अर्थ ये हुआ कि पृथ्वी पर जो भी हमारी प्रजातियां, जीव जंतु, कीड़े मकोड़े जो है अपना जीवन जो है विकास करते हैं, अग्रसर रहते हैं, वहाँ पे इनका संरक्षण होना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसे हम आपको बतला रहे हैं कि मनुष्य न केवल भोजन और पानी के लिए बल्कि जिस भूमि पर वो रहता है उसके लिए भी पृथ्वी के भूगोल पर जो है निर्भर होता है, क्योंकि बिना भूगोल के आप पारिस्थितिकी तंत्र को अच्छे तरीके से जो है अध्ययन नहीं कर सकते हैं। फिर उसके बाद भूगोल वर्तमान साथ ही भविष्य की पीढ़ियों के लिए भी महत्वपूर्ण है। पर्यावरण संरक्षण महत्वपूर्ण है क्योंकि यह ओजोन परत की रक्षा भविष्य की पीढ़ियों के लिए पर्यावरण को बनाए रखने, पीने के लिए पानी संरक्षित रखने, गैर अक्षय संपत्तियों के वैध उपयोग जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर जो है निपटते रहते हैं और इन्हें संरक्षित करते रहते हैं। फिर उसके बाद आता है परिचय, इंट्रोडक्शन जो है।
जैव विविधता से तात्पर्य उन सभी विभिन्न प्रकार के जीवन से है जो आपको एक क्षेत्र में मिलेंगे। इसमें विभिन्न प्रकार के पौधे, जानवर, कवक और सूक्ष्म जीव जैसे बैक्टीरिया भी जो है शामिल होते हैं, जो आपके जो है पारिस्थितिकी तंत्र में अपने जीवन को जो है एक विकास की ओर अग्रसर रहते हैं और अपने जीवन को पूरा करते हैं। ये सभी प्रजातियां जीव एक जटिल जाल की तरह विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्र में एक साथ अपना काम करते हैं। यह कार्य संतुलन बनाए रखने और जीवन को सहारा देने में मदद करता है। यह प्रकृति में मौजूद उन सभी चीज़ों को जो है समर्थन भी करता रहता है, जिससे हमारे पारिस्थितिकी तंत्र के और पृथ्वी के संतुलन को बना के रखता है। फिर उसके बाद जो जीवित रहने के लिए जरूरी है, जैसे भोजन, आश्रय, दवा और पानी। हालांकि मनुष्य संसाधनों का अत्यधिक उपयोग करके पृथ्वी पर लगातार दबाव डाल रहे हैं, इससे पारिस्थितिकी तंत्र का संतुलन खतरे में पड़ जाता है और जैव विविधता खोने की भी संभावना बढ़ जाती है। इसीलिए हम सभी को जैव विविधता के संरक्षण के लिए मिलकर काम करने की जो है ज़रूरत है। अगर हम इस पे अगर काम नहीं करेंगे छात्रों जो है, तो आगामी जो हमारी पीढ़ियां हैं उन्हें जो है कुछ भी नहीं मिलेगा और उन्हें बड़ी कठिनाई से अपने जीवन का यापन करना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों का पारिस्थितिकी तंत्र और जैव विविधता और पृथ्वी को आपको संरक्षित रख के रखना है, जहां से आपको भोजन, आश्रय और दवा जो है सारी चीज़ें मिलने का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। फिर उसके बाद जैव विविधता की परिभाषा, उसे हम आपको बतला रहे हैं कि जैव विविधता एक ऐसा शब्द है जो एक ही पारिस्थितिकी तंत्र में रहने वाले प्रत्येक जीव को दर्शाता है, उसे हम जैव विविधता कहते हैं। उसमें कई सैकड़ों प्रजातियां होती हैं, सैकड़ों कीड़े मकोड़े होते हैं, जानवर होते हैं, तो उन्हें जो है संरक्षित रखने के लिए हमें जैव विविधता को जो है संरक्षित रखना पड़ेगा। यह केवल विभिन्न प्रजातियों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर, तापमान और जलवायु जैसे पर्यावरणीय पहलुओं को भी जो है शामिल करता है, जिससे आपके पारिस्थितिकी तंत्र का जो है एक जो कार्य है, संरक्षण है, संतुलन है, उसे बनाकर ये रखते हैं। सरल शब्दों में यह ग्रह पर किसी स्थान पर मौजूद जीवन की विविधता है, जिसमें सूक्ष्म जीव और कवक आदि भी जो है शामिल होते हैं, जो अन्य चीज़ों के लिए जो है हमेशा आपकी जैव विविधता जो है अपने संतुलन को बना के रखती हैं और आगे की पीढ़ियों को जो है सहारा देती हुई आगे बढ़ती रहती हैं।
इसे वैश्विक स्तर पर तालाबों जैसी छोटी जगहों पर जो है आप मापा जा सकता है। आनुवांशिक विविधता जो है, आनुवांशिक विविधता Genetic Diversity का आशय एक ऐसी प्रजाति के विभिन्न जीवों के जीनों में होने वाले परिवर्तन से है, जिसके कारण ही जीवों में भिन्न भिन्न नस्लें देखने को मिलती हैं। यह विविधता ही जीवों को किस दूसरे पर्यावरण के अनुकूल स्वयं को डालने और सहायता करती हैं और विलुप्त होने से जो है बचाती हैं, जो आपके जेनेटिक विविधता मतलब आनुवांशिक विविधता जो है उस जीन को जो है संरक्षित रख के नई नई नस्लों या नई नई प्रजातियों को जो है उत्पन्न करता है, जो आगे चल के जो है हमारे जो है जैव विविधता को संरक्षित करके जो है उनके संतुलन को बना के रखता है। फिर उसके बाद जैव विविधता के प्रकार जो है, जैव विविधता को आगे तीन प्रमुख प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है। जो पहला आपका है छात्रों जो है आनुवांशिक विविधता, दूसरा आपका प्रजाति विविधता, फिर तीसरी जो है पारिस्थितिकी विविधता। तो पहला हम आपको बतला रहे हैं कि आनुवांशिक विविधता क्या है। यह मूल रूप से एक प्रजाति में प्रत्येक व्यक्ति द्वारा आनुवांशिक स्तर पर व्यक्त की गई प्रजातियों की जो है विविधता है, जिसे हम आनुवांशिक विविधता कहते हैं छात्रों जो है। फिर उसके बाद यह एक प्रजाति से संबंधित कई भी दो व्यक्ति बिल्कुल समान नहीं होते हैं। उदाहरण के लिए मनुष्यों की प्रजाति में प्रत्येक मनुष्य दूसरे मनुष्य की तुलना में बहुत अधिक जो है विविधता दिखाई देती है। विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले लोग बहुत अधिक विविधता में देखने को आपको मिलते हैं, जो आनुवांशिक विविधता के अंतर्गत आता है छात्रों। फिर आता है प्रजाति विविधता। यह एक समुदाय के भीतर देखी जाने वाली जैव विविधता है। यह प्रजातियों की संख्या और वितरण को जो है दर्शाता है। किसी क्षेत्र में प्रजातियों की संख्या विभिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों के आधार पर व्यापक रूप से जो है भिन्न पाई जाती हैं। हर क्षेत्र में जो है प्रजातियां अलग-अलग तरीके की पाई जाती हैं, अलग-अलग नस्ल की पाई जाती हैं, जो आपको अक्सर ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। जहाँ पे जिस तरीके का पारिस्थितिकी तंत्र रहेगा, जैव विविधता रहेगा, उसी तरीके की आपकी वहाँ पे प्रजातियों का जो है उत्पन्न एक उन्मूलन होगा। उदाहरण के लिए यह आमतौर पर देखा जाता है कि जल निकायों के किनारे रहने वाले सभ्यताओं में जल निकायों से दूर के क्षेत्रों की तुलना में अधिक जो है प्रजातियां पाई जाती हैं। फिर आपका आता है पारिस्थितिकी जो है विविधता जो है, या किसी विशेष क्षेत्र में पारिस्थितिकी तंत्र के बीच देखी गई विविधता को ही परिभाषित करता है।
मैंग्रोव, वर्षावान, रेगिस्तान आदि जैसे विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्र उनमें से रहने वाले जीवन रूपों की एक बड़ी विविधता को जो है दर्शाता है। <coughs> मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है, जो आपका जो है विविधता है, जैविक विविधता है, वो कई चीज़ों के अलग-अलग क्षेत्रों में जो है अलग-अलग चीज़ों में आपको भिन्नता देखने को मिलेंगी। जो वहाँ पे जो आपके पारिस्थितिकी तंत्र रहेंगे वहाँ पे उस तरीके की जो है आपको प्रजातियाँ देखने को मिलेंगी छात्रों। ठीक है, यहाँ पे ये टॉपिक आपका समाप्त होता है। अगली टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। सभी छात्रों को धन्यवाद।